गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज हमारी होमवर्क शीट 42 है, सब्जेक्ट हमारा English है, क्लास UKG है। इस वीडियो के माध्यम से बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, A to Z small letter, A से लेकर जेड तक स्मॉल लेटर आपको लिखना है। Question number 2, write sound of A E. Sound है ए और ई, आपको ए साउंड इधर लिखना है, इधर साइड में ई साउंड लिखना। जैसे कैट, बैट, मैट और रैन, कैन, इस तरह से आपको यहाँ पर ए साउंड लिखना है। Set, pet, get, net, let, तो इस तरह से ई साउंड लिखना है। इसके बाद में हम आपको इसमें क्या है, use of A and N, तो इसमें क्या है, ये पिक्चर है, इसमें ए का प्रयोग है और इधर पिक्चर है, इसमें एन का प्रयोग है। तो इसमें कैसे प्रयोग करते हैं का, we use a before the naming word bringing with a consonant sound. तो इसमें जो है, जैसे ये जो पिक्चर्स दी है, तो इसमें हमने ए साउंड लग, ए साउंड है, जैसे it is a cat, it is a lion, it is a duck, it is a tomato, it is a map, it is a book, it is a drum, it is a bird, it is a cycle. तो इसमें आपको कैसे पता है ए का प्रयोग, जो रेड कलर का है ये ए का, ए का प्रयोग लगा है इसमें। तो इसमें क्या करना है, जैसे कॉन्सोनेंट आप अल्फ़ाबेट जानते हो, अल्फ़ाबेट ए से लेकर जेड तक होता है, उसमें से कॉन्सोनेंट्स हम ए, ए ई आई ओ यू निकाला, बाकी जो कॉन्सोनेंट, बाकी जो लेटर बचे हैं वो ये वोवल्स में आता है और बाकी जो लेटर्स बचे हैं वो हमारे कॉन्सोनेंट्स में आते हैं। जैसे कैट, कैट है तो ये क्या है, कैट, कैट हम हिंदी में कैसे लिखते हैं, कैट, ये हिंदी में लिखते हैं कैट। तो इसके बाद में क्या करना है, कैट ये हमारा कॉन्सोनेंस है, का के क्या के बीच आता है तो का बना है ना, का आया है, तो ये कॉन्सोनेंस, कैट, लोयन, डक, ये हमारे सारे कॉन्सोनेंस में वर्ड आते हैं। इसके बाद में बी यूज एन, इसमें एन का प्रयोग है। Before the naming word bringing the with a vowel sound, ये हमारे वोवल साउंड में है। वोवल साउंड कौन से, आ से आहा के बीच में और ए, ए ई आई ओ यू के बीच। जैसे ए फॉर एप्पल, तो एप्पल कैसे लिखेंगे, ऐसे एड़ी आता है एप्पल में, यहाँ से शुरू होता है एप्पल लिखते हैं ऐसे, तो हमारा ये एन का प्रयोग, इसमें एन का प्रयोग होगा। वोवल्स में एन का प्रयोग होगा। ऑरेंज, ऑरेंज कैसे लिखते हैं? ओ आता है हिंदी में, बीच का हिंदी कैसे लिखते हैं? ऑरेंज में ओ आता है, तो ओ जो एन देखिए जो वोवल्स है तो उसमें हम एन का प्रयोग करेंगे। जैसे ऑरेंज, इंक पोट, तो यहाँ पर आई आएगा, इंक ई बनेगा। एलिफेंट, तो यहाँ पर ए से एड़ी बनेगा। ओक्स, वहाँ पर ओ से ओखली बनेगा। ओक, ओक्स कैसे लिखेंगे? जैसे ओक्स तो लिखा ना ओक्स, तो इसमें ओ आया है, तो हमारा जैसे ये बीच में आता है तो हम उसको एन का प्रयोग करते हैं। आंट, आंट कैसे लिखते हैं? आंट, आंट लिखा तो हमारा आ बना है, तो ये हमारा कॉन्सोनेंस में आता है, और सॉरी इसमें वोवल्स में आता है। तो ये जितनी पिक्चर है ये वोवल्स में आएंगी और इधर जो जितनी पिक्चर हैं ये कॉन्सोनेंस में आती हैं। तो इसके बाद में हम आपको क्वेश्चन देंगे इसमें, जैसे fill in, fill with a और एन, तो इसमें आपको ए का और एन का प्रयोग करना है। किसमें आपको ए का प्रयोग होगा और किसमें आपको एन का प्रयोग होगा, तो इस तरह से आपको फिल करना है। जैसे it is an apple, N को वोवल्स आया और वो कॉन्सोनेंस है, तो इस तरह से ये करना है। Thank you.